गम का फसाना बन गया अच्छा।
अच्छा जी।
Sanjeev Kumar हिंदी सिनेमा जगत के एक ऐसे स्टार जिनकी दमदार एक्टिंग का लोहा हर कोई मानता था।
सिंह, ये हाथ नहीं फांसी का फंदा है।
आंधी, मौसम, कोशिश जैसी दर्जनों फिल्मों में लीक से हटकर बेहतरीन अदाकारी से अपनी पहचान बनाने वाले एक संजीदा एक्टर थे हरि भाई जरीवाला उर्फ Sanjeev Kumar.
तुम आ गए हो, नूर आ गया।
वो एक ऐसे कलाकार थे जिन्होंने अभिनय का कोई भी रंग नहीं छोड़ा और जिनमें दर्शकों को लगातार चौंकाते रहने वाले अंदाज का व्यापक रेंज था।
अगर गुनहगार है तो सब, वरना कोई नहीं। अगर बुराई है तो हर जगह, वरना कहीं नहीं।
लेकिन क्या आप जानते हैं कि बॉक्स ऑफिस में धमाल मचाती फिल्मों के साथ-साथ उनकी आशिकी और खूबसूरत माशुकाओं के चर्चे भी खूब थे।
हवा के साथ साथ घटा के संग संग ओ साथी चल।
क्या आप मानेंगे कि दर्जनों फिल्मों में मॉडर्न और प्रोग्रेसिव किरदारों को निभाने वाले Sanjeev Kumar निजी जिंदगी में इससे ठीक उलट थे और महिलाओं के करियर बनाने को भी गलत मानते थे।
एक सिंपल सी साड़ी पहनने वाली, अच्छा खाना पकाने वाली, सीधी सादी हिंदुस्तानी लड़की।
और क्या आप यकीन करेंगे कि एक अभिनेत्री से रोमांस और फिर उसी से थप्पड़ खाकर रिश्ता टूटने के बाद एक दूसरी मशहूर अदाकारा से उनकी होने वाली शादी उनके रूढ़िवादी सोच की वजह से टूट गई थी।
मेरा शौहर बनने की कोशिश मत करो, बीवी हो बीवी की जगह पे रहो, समझी?
तो कौन थी वो अदाकारा जिन्होंने Sanjeev Kumar की शर्तों को मानने से इनकार कर दिया और शादी पक्की होने के बावजूद Sanjeev Kumar की पिछड़ी हुई सोच की वजह से उनसे रिश्ता तोड़ लिया था? बताएंगे और भी बहुत कुछ, आप बने रहिए हमारे साथ।
गुजरे जमाने के जाने माने अभिनेता Sanjeev Kumar, उनकी पर्सनल लाइफ हमेशा सुर्खियों में रही। वो कई बार शादी के करीब पहुंचे, कई लड़कियों के साथ उनके अफेयर के चर्चे भी रहे, लेकिन आखिरकार ऐसा क्या हुआ कि वो आजीवन कुंवारे रहे। आज के अपने शो में हम आपको बताएंगे कि वो कौन सी लड़कियां थीं जिनसे Sanjeev Kumar का नाम जुड़ा और आखिरकार Sanjeev Kumar ने ऐसी कौन सी बड़ी शर्त रख दी थी जिस वजह से उस दौर की नंबर वन अदाकारा से पक्की हो चुकी उनकी शादी टूट गई थी। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं श्वेता जया और आप देख रहे हैं फिल्मी बातें।
तेरे बिना जिंदगी से शिकवा तो नहीं।
थिएटर से अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत करने वाले Sanjeev Kumar को फिल्मों में पहले सपोर्टिंग रोल्स ही मिले थे, लेकिन बाद में उन्होंने लीड रोल करने शुरू किए और देखते ही देखते सुपरस्टार बन गए।
कोई क्लेश नहीं, बरसों से एक प्यास है मन में जो किसी दिन बुझानी है।
Sanjeev Kumar बॉलीवुड के बेहतरीन कलाकारों में से एक थे। आज भले ही वो इस दुनिया में नहीं हैं, लेकिन उनसे जुड़े किस्से अब भी इंडस्ट्री में सुने सुनाए जाते हैं।
लेकिन सिर्फ अपने लिए नहीं, इंसानियत के लिए, धर्म के लिए, ईमान के लिए। इसलिए कि वो खुद तो चला जाएगा, ये चीजें फिर भी रहेंगी।
Sanjeev Kumar को बचपन से ही एक्टिंग का शौक था और काफी मुश्किलों को झेलने के बाद उन्हें बॉलीवुड में एंट्री मिली थी। फिल्म क्रिटिक्स कहते हैं कि वो एक्टिंग के मामले में उस्ताद थे और हर तरह के चैलेंजिंग रोल करना ही उनकी खासियत थी।
अरे मूर्ख बालक, इस युवा अवस्था में क्या समस्या हो सकती है? प्यार की आशा या निराशा।
लेकिन एक चीज जिसमें Sanjeev Kumar की किस्मत तंग रही वो था प्यार। इस मामले में वो मात खा गए और आजीवन कुंवारे रहे। हालांकि आपको ये जानकर हैरानी होगी कि उनकी ढेर सारी गर्लफ्रेंड्स रहीं और वो लड़कियों में खूब चर्चित भी रहे।
ओ मन चली कहाँ चली, ओ मन चली कहाँ चली।
Sanjeev Kumar की दोस्त रही एक्ट्रेस अंजू महेंद्रू ने फिल्म फेयर मैगजीन को दिए एक इंटरव्यू में संजीव की लव लाइफ के बारे में कई दिलचस्प खुलासे किए थे। अंजू महेंद्रू की मां Sanjeev Kumar की मुंहबोली बहन थीं और इस नाते दोनों परिवारों का एक दूसरे के यहाँ काफी आना जाना था।
अंजू महेंद्रू ने Sanjeev Kumar के बारे में बात करते हुए कहा था कि उस समय उनकी ज़िंदगी में कई लड़कियां थीं, उनकी कई गर्लफ्रेंड्स थीं और बाकायदा उनके लिए कोड वर्ड में वन टू थ्री फोर इस तरह से अंजू से वो बात किया करते थे और अपनी गर्लफ्रेंड्स के नंबर से ही उनके बारे में बताया करते थे।
इनमें से कुछ ऐसी भी लड़कियां थीं जो Sanjeev Kumar पर जान छिड़कती थीं, लेकिन जब शादी की बात आती तो संजीव को ऐसा लगता कि ये लड़की मेरी दौलत के पीछे है और वो उससे शादी से इनकार कर देते थे। अंजू महेंद्रू ने अपने इंटरव्यू में ये भी बताया था कि Sanjeev Kumar का एकमात्र ऐसा अफेयर हुआ जो उनका सच्चा प्यार भी था, लेकिन दुर्भाग्य से वो एक शादीशुदा एक्ट्रेस थीं। बिना नाम लिए उन्होंने कहा था कि उन दोनों में काफी कुछ मिलता जुलता था और दोनों हमउम्र भी थे, लेकिन वो साथ नहीं आ सके। उस दौर में फिल्मी मैगजीन्स में छपी खबरों के मुताबिक वो अदाकारा कोई और नहीं बल्कि नूतन थीं। नूतन शादीशुदा थीं और एक बेटे की मां थीं। बताया जाता है कि जब नूतन के पति को इन दोनों के रिलेशनशिप के बारे में पता चला था तो उन्होंने भारी हंगामा खड़ा किया।
और पति पत्नी के बीच झगड़े इतने बढ़ गए कि नूतन ने अपने पति को यकीन दिलाने के लिए संजीव को एक दिन फिल्म के सेट पर सबके सामने थप्पड़ जड़ दिया था और इस तरह इस रिश्ते का दुखद अंत हो गया था।
मेरी भीगी भीगी सी पलकों पे रह गए जैसे मेरे सपने बिखर।
वैसे इससे पहले Sanjeev Kumar की सगाई साल उन्नीस सौ चौवन में हंसा नाम की एक लड़की से हुई थी। ये सगाई परिवार की मर्जी से हुई, लेकिन Sanjeev Kumar हंसा से शादी नहीं करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने ये सगाई तोड़ दी थी। इसमें हंसा और उनके परिवार को गहरा सदमा लगा था और Sanjeev Kumar पर मंगेतर को धोखा देने और दिल तोड़ने का आरोप भी लगा था। बताते हैं कि नूतन के बाद Sanjeev Kumar का दिल ड्रीम गर्ल हेमा मालिनी पर आया। ये प्यार परवान चढ़ा था फिल्म सीता और गीता की शूटिंग के दौरान।
हवा के साथ साथ घटा के संग संग ओ साथी चल।
खासकर इस फिल्म के हिट सॉन्ग हवा के साथ साथ इसी गाने की शूटिंग के दौरान ये दोनों स्टार्स एक दूसरे से बेहद करीब आ गए थे। बताया जाता है कि जब इस गाने की शूटिंग चल रही थी तो दोनों में से किसी को भी स्केटिंग नहीं आती थी और इसलिए बार-बार कई दिनों तक इस गाने की शूटिंग चलती रही।
मुझे लेके साथ चल तू, यूं ही दिन रात चल तू, संभल मेरे साथ चल तू,
इस शूटिंग के दौरान ही दोनों पहाड़ी से गिरकर चोटिल हो गए थे और फिर एक दूसरे की खूब केयर करते रहे और इनके बीच प्यार हो गया।
ले हाथों में हाथ चल तू, ओ साथी चल।
संजीव तब हेमा के प्यार में इतने पागल थे कि उन्होंने फिल्म की शूटिंग शेड्यूल के खत्म होने तक हेमा को शादी के लिए प्रपोज तक कर दिया। इतना ही नहीं, हेमा इस शादी के लिए मान भी गई थी। Sanjeev Kumar की biography An Actor's Actor the Authorised Biography of Sanjeev Kumar में उनकी जिंदगी के तमाम पहलुओं को खोलकर रखा गया है। इसके लेखक हनीफ जावेरी और सुमंत बत्रा हैं और 2021 में ये बायोग्राफी पब्लिश हुई थी। इस किताब के मुताबिक Sanjeev Kumar को एक्ट्रेस हेमा मालिनी काफी पसंद थी। वो चाहते थे कि हेमा उनसे शादी कर लें।
अरे ये क्या, तुम्हारी आंखों में आंसू?
कुछ नहीं, यूं ही आ गए।
तुम कुछ, तुम खुश नहीं?
बहुत खुश हूँ।
तब बॉलीवुड एक्ट्रेस हेमा मालिनी इंडस्ट्री की सबसे खूबसूरत हीरोइनों में से एक मानी जाती थीं और उस जमाने में उनके कई दीवाने थे।
कोई लड़की मुझे कल रात सपने में मिली, बड़ी प्यारी सी।
धर्मेंद्र से लेकर जितेंद्र तक सभी हेमा को अपना बनाने की ख्वाहिश रखते थे, लेकिन तब ड्रीम गर्ल हेमा सिर्फ और सिर्फ Sanjeev Kumar से प्यार करती थीं और उनसे शादी का मन भी बना ही चुकी थीं।
सब कुछ सही चल रहा था और शादी की आगे की बातचीत के लिए Sanjeev Kumar ने हेमा को अपनी मां से मिलवाया। हेमा जब संजीव की मां से मिलने पहुंची तो Sanjeev Kumar की इच्छा के मुताबिक साड़ी पहनी हुई थी और सिर पर पल्लू ले रखा था। वो शालीनता से मिली, पैर छुए और संजीव की मां को भी होने वाली बहू पसंद आ गई। इसके बाद अक्सर हेमा उनकी मां से मिलने जाने लगी और उनके परिवार में घुल मिल गईं।
अपनी मां शांताबेन से मिलवाने के बाद अब मिलने की बारी थी Sanjeev Kumar की। Sanjeev Kumar हेमा की मां जया चक्रवर्ती से मिलने के लिए उनके घर पहुंचे। जया चक्रवर्ती पहले से ही Sanjeev Kumar को पसंद करती थी और उन्हें अपना दामाद बनाने के लिए तैयार थी, लेकिन खबरों के मुताबिक उस मुलाकात में उस दिन कुछ ऐसा हुआ जिससे कि ये रिश्ता आगे खटाई में पड़ता हुआ नजर आने लगा। दरअसल जया चक्रवर्ती द्वारा पूछे गए एक सवाल के जवाब में Sanjeev Kumar ने ये कहा कि उनकी मां को ये पसंद नहीं कि उनकी बहू शादी के बाद काम करे, इस वजह से हेमा को अपने फिल्मी करियर को छोड़ना पड़ेगा।
तुम्हारे ख्याल में एक आइडियल बीवी का क्या इमेज है?
एक सिंपल सी साड़ी पहनने वाली, अच्छा खाना पकाने वाली, सीधी सादी हिंदुस्तानी लड़की।
जाहिर है Sanjeev Kumar की इस बात से हेमा मालिनी और उनकी मां दोनों को ही झटका लगा। ये वो समय था जब हेमा बॉलीवुड की नंबर वन स्टार थीं। वो सबसे ज्यादा पैसे चार्ज करने वाली एक्ट्रेस थीं और उनसे शादी करने के लिए भी कई बड़े एक्टर्स दीवानों की तरह लाइन में खड़े थे। ऐसे में किसी सुपरस्टार एक्ट्रेस के लिए शायद ये सोचना ही अजीब लगता है कि वो एक झटके में अपना स्टारडम त्याग दे और पूरी तरह से एक हाउसवाइफ की जिंदगी जीने लगे। बताते हैं कि तब हेमा की मां ने इस शादी के लिए तुरंत मना कर दिया, लेकिन हेमा ने संजीव को मनाने की ठानी। सोचा कि प्यार से मनाने पर शायद संजीव मान जाएं और अपनी मां को भी इसके लिए मना लें, क्योंकि उन्हें भरोसा था कि संजीव मॉडर्न जमाने के व्यक्ति हैं और वो इस बात को लेकर किसी ऑर्थोडॉक्स की तरह नहीं सोचेंगे।
तुम्हारी हार मेरी जीत नहीं हो सकती। मैं तुम्हें हारा देखना नहीं चाहता, न घर में न बाहर।
लेकिन हेमा का ऐसा सोचना गलत साबित हुआ। दरअसल Sanjeev Kumar ने साफ कर दिया कि वो भी यही चाहते हैं कि हेमा शादी के बाद घर में एक हाउसवाइफ की तरह रहें, फिल्मों को छोड़ दें और उनकी मां की सेवा करें।
अब आपको ऐसा लग सकता है कि उस दौरान उनके बीच क्या बातचीत हुई, ये भला किसी तीसरे को कैसे पता चल सकता है कि इस ब्रेकअप की वजह क्या थी। तो हमने पहले ही आपको उनके Authorised Biography के बारे में बता रखा है, आप उसे पढ़ सकते हैं और जान सकते हैं। उसमें भी इसके बारे में इसी तरह की बातें खुलकर लिखी गई हैं। तो साथ ही 1991 में हेमा मालिनी ने भी इससे जुड़ा हुआ एक इंटरव्यू दिया था और उन्होंने भी इस पर खुल के बात की थी।
हेमा मालिनी ने इस इंटरव्यू में बताया था कि उन्हें त्याग वाली पत्नी चाहिए थी। Sanjeev Kumar घर में रहने वाली एक ऐसी महिला चाहते थे जो अपना करियर छोड़ सके और खुद को घर के कामों में व्यस्त रख सके, जो कि नहीं हो सकता था। उन्हें ऐसी पत्नी चाहिए थी जो उनकी बूढ़ी माँ की देखभाल करे और बस पति के काम में उसका सपोर्ट करे। जहां उन्होंने अपने अभिनय और काम से दर्शकों को दीवाना बनाया था, वहीं उनकी सोच पुरुष प्रधान थी। साथ ही संजीव के परिवार के लोग एक्टिंग प्रोफेशन की महिलाओं को नीची नजर से देखा करते थे। साथ ही हेमा ने यह भी कहा था कि लेकिन उन्हें जज करने से पहले हमें उस दौर के बारे में सोचना चाहिए जहां शोबिज चुनने वाली महिलाओं को हमेशा ही गलत समझा जाता था। एक अच्छी महिला व अच्छी पत्नी उसी को समझा जाता था जो अपने से पहले परिवार को चुने, पति की मदद करे और सास की देखभाल करे, अपनी बेटियों को अच्छे संस्कार दे। लेकिन अब वक्त बदल चुका है, अब महिलाएं इस तरह की बोझ से आजाद हैं। हेमा ने साफ किया था कि ऐसी सोच महिलाओं को नीचा दिखाने वाली है जो उन्हें और पीछे ढकेलती है और इससे हम समाज को गलत संदेश देते हैं। बता दें कि इस इंसिडेंट के बाद हेमा ने Sanjeev Kumar से दूरी बना ली। Sanjeev Kumar की बायोग्राफी में भी दोनों के अलग होने की वजह उनकी शादी को लेकर रखी गई Sanjeev Kumar की शर्त को ही बताया गया है। बायोग्राफी में एक बात और बताई गई है कि इस मनमुटाव के बीच ही एक बार हेमा मालिनी राजेश खन्ना के कहने पर उनके साथ एक हॉलीवुड फिल्म के प्रीमियर पर चली गई थी। इस बात से Sanjeev Kumar नाराज हो गए और इसके बाद उनके बीच दूरियां और बढ़ गईं, जबकि राजेश खन्ना ने Sanjeev Kumar को जलाने के लिए ऐसा किया था क्योंकि इन दोनों के बीच पहले से ही ईगो की टकराहट थी और हेमा को इस बारे में कुछ भी पता नहीं था। Sanjeev Kumar की इस बायोग्राफी को अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दिया है, आप वहां से इसे खरीद सकते हैं। संजीव और हेमा के इस रिश्ते के टूटने के बाद जितेंद्र और धर्मेंद्र दोनों ने हेमा से शादी की कोशिशें तेज कर दी थीं, जिसमें आखिरकार धर्मेंद्र बाजी मार गए थे और हेमा को डेट करने लगे थे। लेकिन हेमा से रिश्ता टूटने के बाद Sanjeev Kumar का मन अब शादी से उठ चुका था। वो किसी से भी शादी नहीं करना चाहते थे। Sanjeev Kumar की बायोग्राफी में ये विस्तार से बताया गया है कि तब शोले की शूटिंग के दौरान हेमा मालिनी और Sanjeev Kumar एक फिल्म में काम करने के बावजूद एक दूसरे से बात तक नहीं करते थे। दोनों अलग-अलग होटल में रहते थे और शोले के किसी भी फ्रेम में इन्हें साथ में नहीं देखा गया। धीरे-धीरे इनके रिश्ते में खटास इस कदर बढ़ गई कि दोनों एक दूसरे को देखना तक पसंद नहीं करते थे। साल 1978 में आई फिल्म त्रिशूल में कुछ ऐसा ही हुआ था। वहीं फिल्म शान में Sanjeev Kumar को शाकाल की भूमिका ऑफर की गई थी और लीड एक्ट्रेस के लिए हेमा मालिनी को चुना गया था। जब Sanjeev Kumar को इस बारे में पता चला तो उन्होंने इस फिल्म से वॉकआउट कर लिया था और फिर हेमा ने भी ये फिल्म छोड़ दी थी।
खबरों की माने तो हेमा से रिश्ता टूटने के बाद जब Sanjeev Kumar बुरे मानसिक हालात से गुजर रहे थे तो उनकी जिंदगी में आई सिंगर से एक्ट्रेस बनी सुलक्षणा पंडित। 1975 में आई फिल्म उलझन में दोनों ने साथ काम किया था और तब वो सुलक्षणा ही थी जो टूटे दिल वाले Sanjeev का कंधा बनी थी। इस दौरान दोनों करीब आ गए और सुलक्षणा ने Sanjeev Kumar को शादी के लिए प्रपोज कर दिया, लेकिन उनके साथ काफी करीबी रिश्ता होने के बावजूद Sanjeev Kumar ने इस शादी से साफ इनकार कर दिया था, जिससे सुलक्षणा का दिल टूट गया था और फिर उन्होंने भी कभी शादी नहीं की।
दरअसल सुलक्षणा के शादी के प्रस्ताव को ठुकराने के पीछे वजह ये बताई जाती है कि उस समय तक Sanjeev Kumar को ये उम्मीद थी कि हेमा मालिनी शायद वापस उनके पास लौट आएंगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। वहीं दूसरी तरफ तब तक धर्मेंद्र उनकी ज़िंदगी में आ चुके थे, दोनों डेट कर रहे थे और इसके बाद आखिरकार दोनों ने शादी रचा ली थी और ये चैप्टर हमेशा हमेशा के लिए क्लोज हो गया था।
वहीं सुलक्षणा पंडित के बाद नीता मेहता और जयश्री टी जैसी कुछ और एक्ट्रेसेस Sanjeev Kumar की जिंदगी में आईं, लेकिन किसी के साथ भी उनका रिश्ता ज्यादा नहीं चल सका और महज सैंतालीस साल की उम्र में ही Sanjeev Kumar ने अचानक इस दुनिया को अलविदा कह दिया।
तो दोस्तों, Sanjeev Kumar की शादी के लिए रखी गई शर्त और हेमा मालिनी के डिसीजन के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। साथ ही बताइएगा कि आपको आज का हमारा ये शो कैसा लगा। चलते चलते आपको एक और जानकारी दे दूं कि अगर आप घूमने फिरने के शौकीन हैं तो मेरे दूसरे channel Shweta Jaya travel blog की सैर भी कर सकते हैं। वहां आपको अलग-अलग जगहों, मोन्यूमेंट्स और रिलीजियस प्लेसेस के बारे में पूरी जानकारी मिलेगी। तो चलिए कुछ और अनटोल्ड बॉलीवुड स्टोरीज के साथ अगले एपिसोड में आपसे होगी मुलाकात। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।